तो दोस्तों आज ट्वेंटी सेकेंड मार्च 2023 मार्केट के अंदर आज काफ़ी साइडवेज मूवमेंट देखने को मिला हमें, जहां पे Nifty 50 at the end closing दिया सत्रह हज़ार एक सौ इक्यावन पॉइंट पे ऑलमोस्ट 0.26% तेजी के साथ। बट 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 कल मार्केट किस तरफ रहेगा वो डिसाइड होगा दोस्तों आज रात साढ़े ग्यारह बजे पे। सब कुछ हम खुल के बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे, आगे वीडियो को देखते जाइए। कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट है, उसके साथ साथ ग्लोबल मार्केट का क्या हालचाल चल रहा है इसी वीडियो में हम कवर करेंगे। उसके साथ साथ दोस्तों एफ I S D S का कारोबार जो कि इसी वीडियो में चर्चा करेंगे, कल मार्केट किस तरफ रह सकता है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है, कहाँ पे सपोर्ट है, सब कुछ हम विस्तार में इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। अब चलिए एक एक करके बिना किसी टाइम वेस्ट के न्यूज़ को कवर कर लेते हैं। सबसे पहला दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कि इंडिया की कुछ बड़े एसेट मैनेजमेंट कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की तरफ से आया है। जैसे कि अब आप देख सकते हो स्टेटमेंट कुछ ऐसा है कि valuation of Indian stock market are not expensive for long term prospective. तो जिस वजह से हमेशा मैं आपको बोलता हूँ बार बार कि इस टाइप की जब मार्केट में प्रेशर बनता है या गिरावट होता है तो उसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए, बट शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स ही हमेशा गेन में रहता है। तो देखिए ये स्टेटमेंट आया कहाँ से, कुछ बड़े एसेट मैनेजमेंट कंपनी की जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उनके तरफ से, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, खास करके जो न्यू इन्वेस्टर्स है, खास करके जो बिगिनर्स है अभी अभी मार्केट में एंट्री लिया उनके लिए। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, आपने शायद वॉरेन बफेट जी का तो नाम सुना होगा, बट इनके नाम बहुत लोग कम सुना। मार्क मोबियस, ये भी एक बहुत बड़ा आ, मतलब बहुत ही ऊंची लेवल के इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने खुद ये स्टेटमेंट दिया कि I will like to increase allocation in tech space in India, any fall a buying opportunity. तो क्लियर कट यहाँ पे स्टेटमेंट दिया कि बाई ऑन डिप्स में हम बाई करेंगे, कहाँ पे, टेक से टेक स्पेस पे बेसिकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इनका तस्वीर है, बहुत ही मतलब इंटेलिजेंट व्यक्ति है, बहुत ही दूरदर्शी व्यक्ति है यहाँ पे इन्वेस्टर्स या आप बोल सकते हैं इन्वेस्टमेंट की जगत पे। अब बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आरबीआई की तरफ से। तो यहाँ पे थोड़ा सा गंभीर अपडेट है। तो देखिए RBI report on sticky inflation raise possibility of rate rate hike. तो जैसे कि आपको मालूम है आज की रात बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि जो यूएस का सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व, उनका जो एफओएमसी का मीटिंग आउट होगा, मतलब आउटकम निकलेगा, उसके थ्रू रेपो रेट हाइक करने का कुछ ना कुछ यहाँ पे अपडेट तो आ ही जाएगा। ठीक सेम टू सेम अपडेट दोस्तों आपको अप्रैल के फर्स्ट वीक पे भी मिल सकता है, जब एमपीसी का मीटिंग होगा, मतलब इंडिया का जो सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उनका जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मीटिंग होगा, उसके थ्रू भी दोस्तों इस बार रेपो रेट हाइक होने का पूरा पूरा चांस है। ऐसा ही मार्केट का जो एक्सपर्ट है, इवन आरबीआई भी खुद यहाँ पे स्टेटमेंट में बोला है, क्योंकि इस बार हमने देखा, इवन इस बार नहीं लास्ट दो दो बार ही हमने देखा कि आरबीआई का जो टॉलरेंस लेवल था सिक्स परसेंट, उसके ऊपर ही आया है दोस्तों इंडिया का इन्फ्लेशन रेट, जिस वजह से उसका एक सोल्यूशन है उसको कंट्रोल में लाने के लिए रेपो रेट हाइक। तो इस बार रेपो रेट हाइक होने का ज़्यादातर चांस है। नेक्स्ट दोस्तों जो अपडेट मैं देने जा रहा हूँ जिसके ऊपर डिपेंड करेगा कि कल मार्केट किस तरफ रहेगा, वो हो जाएगा आपका एफओएमसी का मीटिंग। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता के रखना चाहता हूँ कि कितने बजे पे पर्टिकुलर ये आउटकम निकलेगा। तो यूएस के जो टाइम है उसके अकॉर्डिंग दो बजे के आसपास बेसिकली ये आउटकम निकलेगा और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग रात साढ़े ग्यारह बजे के आसपास। तो देखिए मैं सबको रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। एक तो ये वीडियो में मैं आपको कवर कर दूंगा कि कल मार्केट में कहाँ पे सपोर्ट है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है, खास करके जैसे ही ये रेपो रेट हाइक होने का कुछ भी न्यूज़ आ जाएगा उसके साथ साथ DOW JONES, नैस्डैक का क्लोजिंग को लेके कंप्लीट एक छोटा सा तीन चार मिनट का वीडियो मैं बना के कल सुबह पौने सात बजे पे प्रीमियर पे छोड़ दूंगा। मार्केट में मतलब कल इंडियन मार्केट ओपन होने से पहले बस वो तीन चार मिनट का एक बार वीडियो देख लेना। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके चैनल को जरूर रखना। अभी चलिए मैं आपको थोड़ा रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। DOW JONES में बहुत ज़्यादा हलचल देखने को मिला, शुरू में एकदम फ्लैट में ओपन हुआ जैसे कि आप, आप देख सकते हो, उसके बाद देखिए थोड़ा डाउन गया, फिर देखिए थोड़ा पॉजिटिव में, फिर देखिए अभी थोड़ा बहुत नीचे की तरफ ट्रेड कर रहा है। DOW JONES इंडस्ट्रियल एवरेज अभी बात करें तो लगभग 0.24% डाउन चल रहा है। कितने बजे पे? लगभग पौने एक बजे के आसपास ये अपडेट है। अभी से लगभग एक घंटा पंद्रह मिनट बाद, मतलब यूएस का टाइम के अकॉर्डिंग दो बजे के आसपास ये आउटकम निकलेगा एफओएमसी का। तो बहुत ज़्यादा उस टाइम पे ऊपर नीचे होगा, क्योंकि लास्ट टाइम भी हमने देखा था बहुत ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे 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 पैटर्न में जो कि ट्रेड हुआ था Dow Jones. Same to same चीज़ हमें नैस्डैक के अंदर भी देखने को मिला, बट फिर भी नैस्डैक में गिरावट हमें उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिला। कुछ समय के लिए हमने देखा नैस्डैक जो कि यहाँ पे पॉजिटिव में भी था, DOW JONES में जैसे ही थोड़ा बहुत करेक्शन हुआ नैस्डैक में भी हल्का फुल्का कमजोरी देखने को मिला। अब देखिए जब तक ना ये आउटकम निकले तब तक ऐसे ही वॉलेटाइल मार्केट रहेगा, ये तो पहले से एक्सपेक्टेड था, तो ये बड़ी बात नहीं है। जैसे आउटकम निकलेगा तब एक्चुअल में जो पिक्चर होना चाहिए वो आपको मालूम पड़ जाएगा, ठीक है, और कितना परसेंट का रेपो रेट हाइक हो सकता है सब कुछ आपको मालूम पड़ जाएगा। अब देखिए इंडियन मार्केट तो ऑब्वियसली उस टाइम पे भी क्लोजिंग रहेगा, अभी भी क्लोजिंग है, बट nifty का जो फ्यूचर है वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा अभी हलचल मच चुका है। जैसे कि अब आप देख सकते हो आज nifty पे जहाँ पे क्लोजिंग दिया सत्रह हज़ार एक सौ इक्यावन पॉइंट पे, अभी nifty का फ्यूचर ट्रेड कर रहा है ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार एक सौ छिहत्तर पॉइंट पे। तो साढ़े ग्यारह बजे पे दोस्तों पूरा इस पार या उस पार कल किधर जाएगा, क्योंकि आज nifty फिफ्टी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल सत्रह हज़ार एक सौ पचास के आसपास क्लोजिंग दिया एकदम बॉर्डर लाइन पे, जहाँ पे बहुत ज़्यादा आज भी हमने देखा यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, एवं लास्ट काफ़ी दिनों से हमने देखा यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया। बट हाँ, एक छोटा सा अच्छी अपडेट यह है कि डॉलर इंडेक्स में थोड़ा बहुत कमजोरी देखने को मिला। इनकेस अब अभी देखिए अगर गिरावट हो जाए तो कोई बहुत बड़ा आ, मतलब साढ़े ग्यारह बजे के बाद जब आउटकम निकलेगा तो उस केस में फिर से डॉलर इंडेक्स में तेज़ी हो सकता है। ब्रेंट क्रूड और क्रूड ऑयल की बात करें तो अच्छी बात यह है कि यहाँ पे भी थोड़ा बहुत हमें रिकवरी देखने को मिला, जो कि लास्ट कुछ दिनों पे बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ था ब्रेंट क्रूड और क्रूड ऑयल का प्राइस के अंदर। तो दोस्तों ये तो ग्लोबल मार्केट का अपडेट हो गया। अब चलिए मैं आपको थोड़ा सा कुछ बड़े बैंक्स यूएस के अंदर जो किया है, जैसे कि बैंक ऑफ अमेरिका, इसका अपडेट दे देता हूँ। फिलहाल अगर हम बात करें, देखिए अब बैंकिंग stock के अंदर फिर से ड्रॉप होना शुरू हो चुका है। चाहे हम बात करें बैंकिंग मतलब बैंक ऑफ अमेरिका हो गया, यहाँ पे जो दूसरे बैंक है सिटी ग्रुप हो गया, जेपी मॉर्गन हो गया, यहाँ पे भी आप देख सकते हो लगातार हमें ड्रॉप देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आज साढ़े ग्यारह पे ही एक्चुअल में आपको मालूम पड़ेगा कि किस तरफ रहेगा।
और बात करेंगे दोस्तों अभी आ, हमारे जो डोमेस्टिक मार्केट में कैसा कारोबार रहा F I S D S का, तो यहाँ पे दोस्तों बहुत कुछ आज चेंजेस देखने को मिला। तो ये शुरू करेंगे, पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर रखना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। तो दोस्तों सबसे पहले आज एफ I S ने जो हमने देखा था लास्ट एक हफ्ता या डेढ़ हफ्ता से लगातार सेल किया था, बट आज की डेट में कहने की थोड़ा बहुत, मतलब बहुत ही मिनिमम, फिर भी मिनिमम, मतलब आप बोल सकते हो कि यहाँ पे एक बाइंग देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो बाइंग साइड में टोटल छः हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ का आज बाई हुआ है एफ I S द्वारा, सेल हुआ है छः हज़ार सतानबे करोड़ के आसपास। और जो टोटल नेट वैल्यू आज एफ I S ने सेल किया, जो कि लगातार हमें सॉरी बाई किया है, लगातार हमें सेल देखने को मिला, तो आज की डेट में टोटल इकसठ करोड़ के आसपास। अमाउंट बहुत कम हो सकता है, बट फिर भी दोस्तों जो सेलिंग प्रेशर लगातार हमें एफ I S द्वारा देखने को मिला था वो कहीं ना कहीं आज की डेट पे रोक लगता हुआ नजर आया। और उसके साथ साथ डी I S ने भी दोस्तों इस बार मतलब आज की डेट पे काफ़ी हद तक बाई किया, जैसे कि टोटल बाई किया चार हज़ार सात सौ पचपन करोड़ का शेयर, सेल किया चार हज़ार तीन सौ इकहत्तर करोड़ का शेयर, जो टोटल नेट वैल्यू आज जो कि परचेस किया डी I S ने तीन सौ तिरासी करोड़ का शेयर। एक चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पे कॉमन नजर आएगा कि लास्ट काफ़ी दिनों से हमने देखा कि एफ I S और डी I S के अंदर जो बाइंग सेलिंग हुआ था, बट आज की डेट में अगर आप देखोगे अमाउंट के अंदर कोई बहुत बड़ा बाइंग सेलिंग देखने को नहीं मिला, क्योंकि इसके वजह यही है आज रात में एफ ओ एम सी का मीटिंग आउट होगा, उस आउट के ऊपर मतलब जो आउटकम निकलेगा उसके ऊपर बेस करके दोस्तों एफ I S और डी I S ने कल मार्केट में बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंपैक्ट आएगा, मतलब या तो बाई करेगा बहुत ज़्यादा या तो बहुत ज़्यादा सेल करेगा, ठीक है। और दूसरी बात ये भी है कि ध्यान रखना कल थर्सडे है, थर्सडे मतलब क्या, एक्सपायरी का डे है, और एक्सपायरी डे में मार्केट ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है, ठीक है। इसके पहले भी मैं बहुत बार समझा चुका हूँ, थर्सडे के दिन एक्सपायरी डे होता है, चाहे वीकली एक्सपायरी हो चाहे मंथली एक्सपायरी हो, ठीक है। तो बात करेंगे nifty फिफ्टी कल किस तरफ रह सकता है, थोड़ा हो सके तो नोट डाउन कर लेना। फिर भी मैं बोलूँगा आज रात साढ़े ग्यारह बजे पे जब आउटकम निकलेगा उसके बाद DOW jones और नैस्डैक जिस लेवल पे क्लोजिंग देगा, चाहे नीचे की तरफ गिरे चाहे ऊपर की तरफ रिकवर करे, कल उसका ही इंपैक्ट हमें या उसका ही रिफ्लेक्शन हमें देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट के अंदर। तो उसका अपडेट मैं आपको कल सुबह पौने सात बजे पे दे दूंगा प्रीमियर के थ्रू, छोटे वीडियो तीन चार मिनट का, प्लीज़ देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। अब चलिए हम डिस्कशन करेंगे कि कहाँ पे सपोर्ट है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बोलूँगा सुबह सुबह DOW jones फ्यूचर को भी ट्रैक करना इंडियन मार्केट ओपन होने के साथ साथ। सपोर्ट लेवल की बात करें, आज स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला nifty फिफ्टी को सत्रह हज़ार सौ के आसपास, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे साइडवेज मूवमेंट तो चला, बट nifty फिफ्टी दोस्तों सत्रह हज़ार एक सौ के नीचे नहीं गया। आप देख दे, ध्यान से देखिए, अगर आप देखोगे आज इंट्राडे का लो तो भी आप देख सकते हो सत्रह हज़ार एक सौ के ऊपर ही टच किया। तो कल अगर गिरावट होता है तो उस केस में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन यहाँ पे nifty के लिए बनेगा सत्रह हज़ार पचास का लेवल, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है कल nifty के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे रेजिस्टेंस कहाँ पे है, तो सबसे पहला रेजिस्टेंस यहाँ पे nifty कल फेस कर सकता है सत्रह हज़ार दो सौ पचास के आसपास। सत्रह हज़ार दो सौ पचास के आसपास स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। ये लेवल अगर ब्रेक किया तो फर्दर ऊपर की तरफ तीन सौ, साढ़े तीन सौ, वो तो अलग बात है, बट इमीडिएटली अगर हम बात करें nifty फिफ्टी को कैसे भी करके सत्रह हज़ार दो सौ पचास के आसपास पहुंचना जरूर पड़ेगा। अब देखिए सब कुछ डिपेंड करेगा आज रात को जैसे यूएस मार्केट के अंदर क्लोजिंग होगा उसके ऊपर बेस करके, तो उसका अपडेट मैं आपको कल दे दूंगा। फिलहाल दोस्तों आपका कोई क्वेरीज है कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।